Hello guys, welcome to our friends. In this video session we are talking about the penetrance and expressivity. Okay, genetics का बेस्ट टॉपिक है ये penetrance और Expressivity. ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है लेकिन समझना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि अगर आप नहीं समझे तो आप जीन का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो ही नहीं समझ पाओगे। ओके, यानी कि जीन की एक्टिविटी कैसी होती है और क्या जीन सभी में एक जैसी इफेक्टिविटी देता है या फिर क्या फिनोटाइप जीनोटाइप पर डिपेंडेड है? नहीं। तो ये सब कुछ बातें जो है वो ये सब कुछ जो क्वेश्चंस है दिमाग में जो चल रहे हैं उसके आज मैं आपको सॉल्यूशन देना चाहती हूँ। ओके, तो चलो आप स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर है आज का हमारा penetrance and expressivity. The proportion of the genotype, just a second, the proportion of the genotype that actually show the expected phenotype. Okay, यानी कि क्या होता है कि जितने प्रपोर्शन के अंदर जीनोटाइप होगा तो एक्चुअली में क्या होना चाहिए, फिनोटाइप भी हमें उतना ही दिखना चाहिए। ओके, उसके जैसा ही दिखना चाहिए। जैसे कि मेंडल ने बताया था कि अगर जीनोटाइप जो है वो कैपिटल टी कैपिटल टी हुआ तो ट्री जो है वो टॉल हो जाएगा, और अगर स्मॉल टी स्मॉल टी हुआ तो वो क्या हो जाएगा, ड्वार्फ हो जाएगा। तो जीनोटाइप के हिसाब से ही तो फिनोटाइप होता है। तो यहाँ पर ये जो एक्सेप्शन निकलता है कि अगर genotype is present but the phenotype is not observable is called that incomplete penetrance. Okay, यानी कि जीनोटाइप तो प्रेजेंट है ऑर्गेनिज्म के अंदर लेकिन उसका ऑब्जर्वेशन नहीं दिखने को मिल रहा है ऑर्गेनिज्म के अंदर, यानी कि मॉर्फोलॉजिकली आप उसे देख नहीं पा रहे हो कि ये टॉल प्लांट है या फिर ड्वार्फ प्लांट है। ओके, तो यानी कि उसकी जो penetrance है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, तो उसे कहा जाता है incomplete penetrance. Okay, the degree of expression of the trait is controlled by the gene. Okay, हमें ये तो पता है कि Expressivity या फिर एक्सप्रेशन जो है वो जीन के थ्रू ही कंट्रोल होता है। कोई भी ट्रेट हो, कोई भी ट्रेट हो, कोई भी कैरेक्टरिस्टिक हो, उसका कंट्रोलेशन किसके थ्रू होता है, जीन के थ्रू। और वो ट्रेट कब जाकर एक्सप्रेस होगा, कब जाकर इनहिबिट हो जाएगा, वो सभी भी कंट्रोल किसके थ्रू होता है, जीन के थ्रू होता है। ओके, तो जीन का फंडा बहुत ही ज़्यादा क्लियर रखेगा penetrance के हिसाब से। तो यहाँ पर penetrance की बात क्लियर होती है। Penetrance means that the degree of expression which is controlled by the gene. Okay, always ऐसा नहीं होगा कि फिनोटाइप जो है वो जीनोटाइप के हिसाब से ही चलेगा। अब आता है Expressivity के बारे में। ओके, तो जीन may produce different degree of expression in different individuals which is called that expressivity. Okay, यानी कि क्या है कि अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के अंदर मान लीजिए कोई एक पर्सन है ओके वो पर्सन कि जिसके अंदर जो हेयर के रिलेटेड जितने भी जीन्स है ओके सभी के अंदर जो जीन्स है ना वो कॉमन होते हैं ओके लेकिन कुछ जीन्स जो है वो कुछ इंडिविजुअल पर्सन के अंदर या फिर कुछ इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के अंदर ज़्यादा एक्सप्रेस होते हैं तो कुछ के अंदर बहुत ही ज़्यादा कम एक्सप्रेस होते हैं okay depends on that of genetic उसका मेकअप कैसा है, उसका एनवायरनमेंट कैसा है, उसके हिसाब से क्या होगा तो जीन्स जो है वो ज़्यादा एक्सप्रेस हो गए या फिर कम एक्सप्रेस हो गए। यानी कि मान लीजिए कि कोई दो पर्सन है, उसके अंदर ब्लैक कलर का हेयर का जो जीन है वो प्रेजेंट है और दोनों में ब्लैक कलर का जो जीन है वो प्रेजेंट है। लेकिन एक इंडिविजुअल पर्सन के अंदर वो थ्रू आउट the year उसके जो हेयर है वो ब्लैकिश रह रहे हैं और जो दूसरा पर्सन है उसके जो हेयर है वो अबाउट that thirty years के बाद जो है उसके हेयर जो है वो वाइट होना शुरू हो चुके हैं। तो ये क्या हुआ? तो कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स हुए, कुछ जीनेटिक मेकअप हुआ कि जो क्या कर रहा है, एक पर्सन को ब्लैकिश कलर प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि वहाँ पर ब्लैक कलर का जो जीन है वो ज़्यादा एक्सप्रेस हो रहा है तो दूसरे इंडिविजुअल पर्सन के अंदर जो ब्लैक कलर का जीन है वो कम एक्सप्रेस हो रहा है या फिर अब एक्सप्रेस होना ही बंद हो चुका है। तो expressivity which is very very important for that of character representation okay यहाँ पर मैंने एक दूसरा एग्जाम्पल लिया है जिसका नाम है Marfan syndrome okay Marfan syndrome जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सिंड्रोम है कि जिसमें क्या होता है, ये कनेक्टिव टिश्यू जो है हमारी जितनी भी कनेक्टिव टिश्यू है हमारे शरीर के अंदर एज वेल एज जो हमारे ब्लड वेसल्स है, हार्ट है, उस पर ज़्यादातर इफ़ेक्ट करता है ओके अगर कोई पर्सन को मार्फान सिंड्रोम है तो कुछ पर्सन के अंदर उसके माइल्ड सिम्टम्स दिखेंगे तो कुछ पर्सन के अंदर लाइफ थ्रेटनिंग सिंड्रोम दिखेंगे, यानी कि उसकी डेथ भी हो सकती है इस डिसऑर्डर से ओके तो ये जो था ना, ये क्या था? Expressivity expressivity different different individual person के अंदर, ऑर्गेनिज्म के अंदर जीन्स की जो Expressivity है, एक्सप्रेशन है, वो ज़्यादातर क्या होता है? डिफरेंट होता है। Penetrance and expressivity which is always depends on the genetic makeup as well as uh, environment. Okay, उसका जेनेटिक बैकग्राउंड कैसा है, यानी कि उसके मदर uh, फादर में से जीन्स कैसे आए हैं, वाइल्ड है या फिर म्यूटेंट है, ओके साथ ही साथ एनवायरनमेंट है उसे क्या सपोर्ट कर रहा है, वो सभी भी ये देखा जाता है।
क्योंकि हेयर के ग्रोथ के हिसाब से आप देखेंगे तो हेयर का जो ग्रोथ है वो जीनेटिक बेसिस पर तो देखा जाता है, लेकिन साथ ही साथ एनवायरनमेंट के अंदर अगर आ, कोई ऐसा न्यूट्रिएंट्स उसे नहीं मिल रहा है, ओके, उसके हिसाब से भी उसको डिसीज़ हो सकता है। ओके, तो ऑलवेज ऐसा नहीं होता कि जीनेटिक्स ही ये सभी डिसीज़ का आ, कारण है। ओके, तो यहाँ पर हमने देख लिया penetrance और expressivity. I hope you are clearly understood and enjoy this session is very important for the CSIR NET as well as in MSc SEM two. Okay.